नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नई वीडियो में। दोस्तों, एक Hathras से बहुत बड़ी खबर आ रही है, इसलिए मैं सोचा कि आपको बता दूं, क्योंकि बहुत सारे लोग ये कमेंट भी कर रहे थे कि Hathras का News कब आता है, कब आता है। तो कल भी मैंने एक वीडियो अपलोड किया था, आज भी मैं अपलोड कर रहा हूँ एक, कि Hathras से एक संदीप का एक पुराना बयान ही मैं कह सकता हूँ, ये कोई लेटेस्ट बयान नहीं है, इसलिए मैं पहले ही बता दूँ, पुराना ही बयान था कि संदीप ने कहा था कि उसने जो किया है बिल्कुल सही किया है, उसको उसके किए का कोई पछतावा नहीं है। तो ऐसा उसने क्यों कहा था वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो पूरा वीडियो ज़रूर देखना। दोस्तों, फिलहाल अभी की अपडेट अगर बात करूँ Hathras Case की, तो अभी का फ़िलहाल कोई अपडेट है नहीं। अभी अपडेट आपको अभी तक कोई सुनवाई हुई नहीं है, कई दिनों से बंद है, कह सकते हैं कि महीनों से बंद है। तो अब देखते हैं ये सुनवाई कब स्टार्ट होता है। जैसे ही कोई सुनवाई स्टार्ट होगा और जैसे ही कोई अपडेट आती है, वैसे ही आपको हमारे चैनल पे Hathras से रिलेटेड आपको अपडेट मिलता रहेगा। जैसे कि आपको हर एक दिन मिलता रहता था और जब तक सुनवाई चलती थी मिलता रहता था, और जब सुनवाई बंद है तो अब नहीं मिल रहा था, लेकिन अब से मिलेगा। तो दोस्तों बता दूं आपको कि Hathras Case में संदीप ने ये जो बयान दिया था कि उसका उसके किए का कोई पछतावा नहीं है। संदीप को लगता है कि उसने जो किया, जो ठाकुर लोग करते हैं, एक दलित पे अत्याचार करते हैं, जो बड़े बड़े लोग करते हैं दलित पे अत्याचार करते हैं, तो उसे लगता है कि ये उसका जो कह सकते हैं कि एक हक है, जैसे कि खाना खाना हक है, कहीं पे जाना हक है। तो इस तरह से एक कार्य जो होता है वो कहता है कि कहीं मेरा ये पूरी तरह से ये हक है कि हम लोग अत्याचार कर सकते हैं। लेकिन इस तरह का अत्याचार करना ये मुझे नहीं लगता कि कोई भी कहीं भी किसी भी कानून में इसके लिए कोई जगह है, क्योंकि अत्याचार अत्याचार होता है, चाहे वो छोटा हो चाहे वो बड़ा हो। अभी के जो 21st century चल रहा है, यहाँ पे कोई किसी के अंदर काम नहीं कर सकता, कोई किसी का जागीर नहीं है, सब अपने स्वतंत्र है। हमारा संविधान कहता है कि आप आज़ाद हो, आपकी एक अलग पहचान है, आप किसी और के अंडर में दब करके नहीं रह सकते। तो ये उसका संदीप का एक मतलब कह सकते हैं कि एक गांव वाला विचार है, जो कि एक छोटी से उसके दिमाग में पूरा भर दिया गया है, उसके परिवार, उसके फैमिली, उसके बुजुर्ग के तरफ से, कि वो जो करता है वो सही करता है। तो ये एक बड़ी बात है जो मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ कि संदीप का इस तरह का बयान जो मतलब कुछ महीने पहले का है, ये पुरानी बयान है, जो मुझे लगा कि आप लोगों को बताना चाहिए कि एक एक पहलू के ऊपर आप लोग की नज़र हो रहती है। तो बस यही था अभी का। जैसे ही कोई अपडेट आती है केस से रिलेटेड, वैसे ही आपको एक वीडियो मिल जाएगा। मिलते एक नई वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए आप खुश रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।